Hello everyone, welcome back. आज हम De-Morgan's theorem क्या है वो देखेंगे। अब De-Morgan's theorem में दो थ्योरम्स है। फर्स्ट है फर्स्ट De-Morgan's theorem और दूसरा है सेकंड De-Morgan's theorem. सबसे पहले हम देखेंगे what is first De Morgan's theorem. This theorem gives equivalence between NOR and AND gate. That is, here we can replace plus by dot. अब इसका मतलब क्या है कि ये जो थ्योरम है इसमें नॉर और AND Gate कैसे इक्विवेलेंट है वो दिखाए गए हैं, और इसमें जो प्लस है जो कि हमारे नॉर गेट में प्लस आता है वो डॉट से रिप्लेस किया गया है। वो हम कैसे वो नीचे देखेंगे जब हम बूलियन इक्वेशन देखेंगे। अब इसका स्टेटमेंट क्या है, the NOR gate is equivalent to bubbled AND gate. यानी कि यहाँ पे ये इक्विवेलेंस दिखाने के लिए नॉर गेट जो है उसको बबल्ड AND Gate के साथ इक्विवेलेंट दिखाया गया है। यानी कि यहाँ पे सिर्फ AND Gate नहीं है, उसको NOT Gate attach किया है। बबल्ड AND Gate मतलब क्या, तो ये अभी हमारा AND Gate है और ये NOT Gate है। तो जब हम NOT Gate और AND Gate को ऐड करते हैं, एक साथ लगाते हैं, तो उसे बबल्ड AND Gate कहते हैं। उसके लिए ये एक नोटेशन है और ये एक है। कहीं पे ऐसा दिखाया हुआ होता है, कहीं पे सिर्फ सर्कल्स होते हैं। और ये है NOR gate. So NOR gate, ये ऐसा वाला NOR gate is equal to the bubbled AND gate. अब नॉर गेट का इक्वेशन क्या होता है, ए प्लस बी का बार, और AND Gate क्या होता है, ए डॉट बी। सो यहाँ पे ए प्लस बी का बार जो है वो इक्विवेलेंस यानी कि De-Morgan's theorem में A bar dot B bar हो जाता है, यानी कि ये जो हमारा टोटल बार है वो सेपरेट हो जाता है, जो प्लस है वो डॉट से रिप्लेस हो जाता है। ये हो गया फर्स्ट De-Morgan's theorem. ये हम ट्रूथ टेबल से वेरीफाई भी कर सकते हैं। अब ये ए और बी दो इनपुट्स हैं, zero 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 one one zero one one. अब इसका ए बार लेना है क्योंकि ये साइड जो है राइट हैंड साइड उसमें ए बार और बी बार है, तो हम इसको अपोजिट कर देंगे। अब फर्स्ट क्या है, A plus B whole bar, A plus B whole bar. अब ए प्लस बी क्या आएगा यहाँ पे, ज़ीरो ज़ीरो यानी कि ज़ीरो आएगा, उसका बार लेना है यानी कि वन। फिर zero plus one, one, one का बार आया ज़ीरो, फिर वन प्लस ज़ीरो आता है वन और उसका बार आया ज़ीरो, वन प्लस वन आता है वन, उसका बार ज़ीरो। इसी तरह से A bar dot B bar condition भी वेरीफाई होती है। सो ये था De-Morgan's theorem का फर्स्ट थ्योरम। अब हम देखेंगे सेकेंड थ्योरम क्या कहता है।
Second De Morgan's theorem. This theorem gives an equivalence between NAND and OR gate. इसमें अब NAND gate और OR gate use किया है, that is dot can be replaced by plus sign. पहले प्लस को डॉट से रिप्लेस किया गया था, अब डॉट को प्लस से रिप्लेस करते हैं। स्टेटमेंट क्या है इसका? The NAND gate is equivalent to bubbled OR gate. The complement of product equals to the sum of complements. यानी कि NAND gate जो है वो बबल्ड OR gate के लिए इक्विवेलेंट है। अब वहाँ पे पहले वाले थ्योरम ने हमने AND gate को बबल्ड किया था, यहाँ पे OR gate को बबल्ड करेंगे, यानी कि यहाँ पे पहले NOT gate लगाएंगे उसके इनपुट्स में और फिर OR gate लगाएंगे। सो ये हो गया बबल्ड OR gate. इसका इक्वेशन क्या है? A dot B whole bar is equal to A bar plus B bar. यानी कि जब NAND gate का जो इक्वेशन है A dot B whole bar, उसको इक्विवेलेंस में उसके जो बार है वो सेपरेट हो जाएंगे और ये जो डॉट है वो प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। ये हो गया De Morgan's का सेकेंड थ्योरम। ये कंडीशंस भी हम ट्रुथ टेबल से वेरीफाई करेंगे। पहला है ए बी, जो कि चार कंडीशंस लिख लिए हैं, फिर ए बार और बी बार इसके कॉम्प्लीमेंट्स ले लिए। यहाँ पे है A dot B whole bar, so A dot B zero into zero zero का बार आया वन, सो यहाँ पे one, zero into one zero का बार one, zero into one into zero zero का बार वन, और फिर वन इंटू वन वन आता है, उसका बार आया ज़ीरो। यहाँ पे है A bar plus B bar, A bar plus B bar, so ये ए बार और ये बी बार, इसकी addition one, one plus zero one, zero plus one one और ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो। इस तरह से ये दोनों कॉलम्स सेम हो गए, यानी कि ये सेकंड थ्योरम भी प्रूव होता है। ये थे De Morgan's के फर्स्ट थ्योरम और सेकंड थ्योरम। ये De Morgan's theorem का क्वेश्चन आपको चार मार्क को आ सकता है, जिसमें आपको फर्स्ट थ्योरम के लिए टू मार्क्स और सेकंड थ्योरम के लिए टू मार्क्स होते हैं। अगर आपको इसमें कुछ डाउट्स या क्वेरीज हो तो आप comment section में ज़रूर पूछें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। Thank you.